Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं बात करने वाला हूं दोस्तों एक दिग्गज एनबीएफसी स्टॉक के बारे में। अच्छा खासा करेक्शन हो चुका है स्टॉक के अंदर, लॉन्ग टर्म के लिए ऐड कीजिए, बेहतरीन कंपनी है दोस्तों, गोल्ड फाइनेंसिंग के बिजनेस में अवेलेबल है। MUTHOOT FINANCE के बारे में बात कर रहा हूं दोस्तों। लॉन्ग टर्म में आपको बढ़िया पैसा बना के देगा, अपने स्टॉक में ऐड करते चलिए, अपने पोर्टफोलियो में बढ़िया स्टॉक है लॉन्ग टर्म के विजन से। तो दोस्तों बात कर रहा हूँ गोल्ड फाइनेंसिंग की number one company MUTHOOT FINANCE के बारे में। एनबीएफसी सेक्टर है, बीएसई और एनएसई दोनों में लिस्टेड कंपनी, बहुत ही बेहतरीन कंपनी है दोस्तों। लॉन्ग टर्म के विजन से बहुत ही अच्छा पैसा आपको बना के दे सकती है। आइए देखते हैं आज कैसा कारोबार हुआ 9 सितंबर को। तो एनएसई पे क्लोजिंग देखने को मिली दस सौ तिरानवे रुपये, एक हज़ार तिरानवे रुपये क्लोजिंग है। करीब करीब आप कह सकते हैं एक परसेंट के आसपास की तेजी रही है। प्रीवियस क्लोज एक हज़ार चौरासी, ओपन एक हज़ार अठहत्तर पे हुआ था, ग्यारह सौ रुपये का हाई लगा के एक हज़ार साठ रुपये का आज दिन का स्टॉक ने लो बनाया था दोस्तों। बहुत ही शानदार स्टॉक है दोस्तों लॉन्ग टर्म के विजन से। आइए इसकी रिटर्न की प्रोफाइल देख लेते हैं एक बार, अपने निवेशकों को अब तक कैसे पैसा बनाया है इसने देखिए। तो आज बीएसई में 9 सितंबर को एक परसेंट के आसपास की तेजी देखने को मिली है MUTHOOT FINANCE के अंदर। बीते एक वीक में अपने निवेशकों को MUTHOOT FINANCE ने जो अपने निवेशकों को रिटर्न दिए हैं वो साढ़े चार परसेंट के निगेटिव रिटर्न दिए हैं। एक महीने में स्टॉक दस परसेंट के आसपास करेक्ट हो चुका है। बीते 2020 के अंदर जो कि चल रहा है अभी फ़िलहाल 9 महीने में तिरालीस दशमलव आठ दो परसेंट की रैली कर चुका है दोस्तों। बीते एक साल के अंदर MUTHOOT FINANCE ने अपने निवेशकों को 80 परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न कमा के दिए हैं। तीन साल में ये स्टॉक दोस्तों 124 परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न दे चुका है। वहीं 10 साल का जो डाटा है वो उस स्टॉक का अवेलेबल नहीं है, क्योंकि स्टॉक की लिस्टिंग को अभी इतना दोस्तों टाइम नहीं हुआ है। इस चक्कर में इसका 10 साल का जो डाटा है वो अभी अवेलेबल नहीं दिखाई दे रहा है। और ये देखते हैं इसके और क्या डिटेल अवेलेबल हैं। तो आज मतलब 9 सितंबर को जो क्लोजिंग देखने को मिली एनएसई पे एक हज़ार तिरानवे रुपये पे। वॉल्यूम जो ट्रेड हुए दोस्तों उन्नीस लाख अस्सी हज़ार दो सौ तिरासी शेयर हैं। फेस वैल्यू दो रुपये की स्टॉक की, बावन वीक लो चार सौ बहत्तर रुपये का स्टॉक चौदह सौ पाँच रुपये का हाई मार चुका, लगभग दोस्तों तीन गुना पैसा कर चुका। तो ऐसा स्टॉक है दोस्तों, नीचे मिले तो आप लोगों को भर भर के लेना चाहिए। लॉन्ग टर्म में यही सारे स्टॉक पैसा बना के देंगे। और एक सबसे अच्छी बात अभी आपको बताऊंगा मैं, एक मार्केट बीते एक साल में 80 परसेंट के रिटर्न, एनबीएफसी इंडस्ट्रीज़ को बिलोंग करती, मार्केट कैपिटल भी ठीक ठाक तिरालीस हज़ार सात सौ चौबीस करोड़, एक लार्ज कैप स्टॉक है दोस्तों। इसका वैल्यूएशन महज साढ़े बारह के आसपास है, तो अभी अपसाइड बहुत ज़्यादा दिखाई देती है। तो लॉन्ग टर्म के लिए ऐड करते चलिए, जब भी मौका मिले मंथली एसआईपी करने के लिए बहुत ही दिग्गज कंपनी है। आइए शेयर होल्डिंग पैटर्न भी देख लेते हैं।
प्रमोटर के पास तिहत्तर दशमलव चार तीन परसेंट की होल्डिंग, एफआईआई के पास चौदह दशमलव पाँच छः परसेंट होल्डिंग, म्यूचुअल फंड के पास छः दशमलव जीरो छः जीरो सात परसेंट की होल्डिंग, इंश्योरेंस कंपनियां पॉइंट फाइव वन परसेंट की होल्डिंग, नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर के पास जो होल्डिंग है four point six eight percent, वहीं अदर डीआई के पास जो होल्डिंग है दोस्तों पॉइंट सेवन फाइव परसेंट की होल्डिंग देखने को मिल रही है MUTHOOT FINANCE के अंदर। मेजोरिटी शेयर होल्डर प्रमोटर है, इसमें प्लेज प्रमोटर होल्डिंग नन, मतलब गिरवी रखे शेयर की समस्या नहीं है। म्यूचुअल फंड की सत्ताईस स्कीमों ने छः दशमलव जीरो सात परसेंट की होल्डिंग ले रखी है। एफआईआई की टू सिक्सटी नाइन स्कीमों ने चौदह दशमलव पाँच छः परसेंट की होल्डिंग ले रखी है। Promoter with highest holding M J George Muthoot के पास eleven point six one percent की होल्डिंग है। हाईएस्ट पब्लिक शेयर होल्डर जो है बिपिन प्रभास के पास one point three four percent की होल्डिंग। आप हम जैसे जो रिटेल निवेशक हैं उनकी जो स्टेक इसमें देखने को मिल रही दोस्तों वो तीन दशमलव छः नौ परसेंट की होल्डिंग देखने को मिल रही है MUTHOOT FINANCE के स्टॉक के अंदर। तो दिग्गज कंपनी को लॉन्ग टर्म के लिए ऐड कीजिए और भरपूर पैसा कमाइए दोस्तों।